नमस्कार के साथ प्रणाम मेरी तरफ से S.C. Mishra जी के चरणों में। और पिछली बार हमने जब बात की थी तो आपकी पुस्तक हनुमत चरित्र को लेकर हम चर्चा कर रहे थे, और मेरा सौभाग्य है कि इस बार ये Jeevan Jigyasa aur Shastra ये बहुत ही महत्वपूर्ण और एक अनमोल निधि की तरह है हमारी पीढ़ी के लिए और बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए भी। इतने संक्षेप में जो एक महत्वपूर्ण विषय है जिसकी ओर सबका ध्यान जा रहा है कि हमारा इतिहास, हमारी संस्कृति, उनका अंतर संबंध और कैसे वेद और उपनिषद कहीं हमारे इतिहास के प्रवाह के साथ में जुड़कर क्या जीवन दृष्टि हम तक पहुंचा रहे हैं, तो उसकी तरफ आपने ये, और इसका जो मुख्य प्रश्न है वो भी बहुत ही आकर्षक और सुंदर है। तो पहले वहाँ से प्रारंभ करते हैं जहाँ से हर बात को प्रारंभ किया जाता है कि आपकी आयु में जब आप बहुत कुछ कर चुके होते हैं, कहीं एक संतोष होता है रचनात्मक रूप से भी अपनी भूमिका निभा चुकने का, फिर ये ग्रंथ की ओर शोध करने और लिखने की प्रेरणा जो हुई, वो जो बीज था, उस क्षण की तरफ आप हमें ले जाएं।
आदमी का मूल स्वर उसके अंदर से प्रकट होता है और अंतर्मुखी यात्रा उसकी बहिर्मुखी यात्रा को निर्धारित, नियमित और निश्चित करती है। यूं तो इंद्रियों का मुख बाहर है तो हम जगत से ज़्यादा जुड़े हुए हैं। जीव बीच में फंसा हुआ है। एक तरफ जगत है जो जन्म जन्मांतर से उसका पीछा कर रहा है, उसके साथ चल रहा है, और दूसरी तरफ उस जगत का और जीव का जन्मदाता, उसका नियामक, उसका सब कुछ, जिसे हम परमात्मा कहें, ब्रह्म कहें, वो है। तो जीव स्वभावतः अपनी चेतना का जो पदार्थ रूप है उसके कारण जगत से जुड़ा रहता है, उसकी दृष्टि भौतिक होती है और ये कोई प्रारब्ध होता है, परमात्मा की कृपा होती है कि वो उस पदार्थ की प्रगति से बहुत संतुष्ट न होकर यदि वो परमात्मा की तरफ उन्मुख हो रहा है, जहां उसकी प्रगति के अनेक अनेक आयाम होते हैं, अनंत आयाम होते हैं, असीम आयाम होते हैं, उस परमात्मा की तरफ, उस विराट की तरफ, उस समग्र की चेतना की तरफ वो उन्मुख होता है। तो शायद कहीं भीतर मेरे अंतर्मुखी यात्रा के साथ अभिन्न रूप से ये जुड़ा हुआ है और इसलिए इस तरह के ग्रंथ की ओर मैं मुड़ा।
तो मैं ये निवेदन करूं कि जो हमारी ऋषि परंपरा है उसमें भी इस प्रकार के जो मूलभूत प्रश्न जीवन के साथ जुड़े हुए हैं उनको लेकर जो हम उन्हें मंत्र दृष्टा कहते हैं, मंत्र सृष्टा नहीं कहते हैं। और जब हम अपने शास्त्रों की बात करते हैं तो हम ऐसी सनातन संपन्न परंपरा के वंशज हैं जिसमें वेद उपनिषद से लेके पुराण और अन्य बाद में रामचरितमानस और ये सब, तो इसमें से ये जो ग्रंथ हमारे साथ हैं अभी जिज्ञासा, मुझे लगता है जिज्ञासा जो शब्द है वो मनुष्य के होने की धुरी के साथ जुड़ा हुआ है। जैसे जैसे जिज्ञासु है और अंतर्मुखता है तो उसके सम्मुख जीवन अपने सौंदर्य को अलग रूप से व्यक्त करता है और उसको आधार देने में <clears throat> जो ऋषियों की दृष्टि रही है वो बड़ी आ, कह दीजिए सहायक है या संबल है या तो फिर ये ये ग्रंथ का कलेवर बहुत अधिक मोटा नहीं है। इसका मतलब आपने सूत्रात्मक भाषा लेते हुए जो वेदों से प्रेरणा आ रही है, फिर जो आपका आत्मचिंतन है, उनको समावेश करके जो प्रस्तुति इसमें आई है, तो ये कितना चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि विषय ही ऐसा बताता है कि आपके पास कहने को बहुत कुछ रहा होगा।
पचास साल पहले मैंने मराठों का इतिहास लिखा था, तब दो शब्द आए थे उस जाति की प्रवृत्ति को रेखांकित करते हुए, जयष्णु और सहिष्णु। जयष्णु का अर्थ होता है मेरे मैं जीतूंगा। वहां पराभव का, पराजय का, नाउम्मीदी का, के प्रतिरोध में एक जयष्णु प्रवृत्ति महत्वपूर्ण हुई। जयष्णु अंदर का भाव है, कैसी ही प्रतिकूल परिस्थिति हो मैं जीतूंगा। तो वो अंदर की जो प्रवृत्ति है, अंतर्मुखी यात्रा है, वो इस देश की मिट्टी में बहुत पहले से चली आ रही है। और इसीलिए हजारों साल की गुलामी के बाद भी देश अभी भी अपनी गति पर, अपनी धुरी पर टिका हुआ है और चल रहा है। राष्ट्रीय आंदोलन जब आया तो उसका एक पक्ष राजनीतिक था और एक दूसरा बड़ा पक्ष था संस्कृति का और समाज का। गांधी ने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने, अरविंद घोष ने, तिलक जी ने राष्ट्रीय आंदोलन के उस राजनीतिक पक्ष से अधिक संस्कृति और समाज के पक्ष को महत्व दिया। इसलिए जब अंग्रेजों से हम लड़ रहे थे तो उसका नाम दिया सिविलाइजेशनल बैटल। हमारी सभ्यताई संघर्ष है, कोई राजनीतिक व्यापारिक संघर्ष नहीं है। तो जयष्णु प्रवृत्ति मध्यकाल में जो मराठों के माध्यम से प्रतिबिंबित हुई, या आधुनिक काल में हमारा जो संस्कृति का जो अंश है जो उभर कर आना चाहता है, जिसमें केवल रोटी कपड़ा मकान नहीं, पदार्थ का ज्ञान नहीं, बल्कि पदार्थ से बियॉन्ड हम अपने अंदर अंतर्मुखी यात्रा में जाएं। इसीलिए दोनों शास्त्र, चाहे वेद हो चाहे उपनिषद हो, वेद और मनुष्य, इनका अन्योन्याश्रित संबंध है। वेद भी अपौरुषेय माने जाते हैं और मनुष्य भी अपौरुषेय है, देव देवकृति है। मनुष्य के का सौभाग्य है कि मनुष्य के बीच से एक ऐसा प्रचेता पुरुष पैदा हुआ जिसे हम एनलाइटेंड कहते हैं, ऋषि। वो मनुष्य का गार्जियन है। मनुष्य की सारी शंकाओं, समस्याओं, प्रश्नों के समाधान और निदान का रास्ता वेद के मंत्रों से माध्यम से और उपनिषदों के मंत्रों के माध्यम से उस तक पहुंचाता है।
निसंदेह रूप से यात्रा का एक भाग बहिर्मुखी यात्रा है, जिसे हम वेद की यात्रा कहते हैं, कर्म की यात्रा कहते हैं, यज्ञ की यात्रा कहते हैं, हवन की यात्रा कहते हैं, जिसमें वो अपनी भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ऋषियों के माध्यम से मंत्र शक्ति का प्रयोग कर रहा है और वो उनसे मांगता है। लेकिन इस यात्रा के संग, बहिर्मुखी यात्रा के साथ वेद में दो बातें बड़ी महत्वपूर्ण हैं, दो शब्द बड़े महत्वपूर्ण दिए हैं। एक है रित और एक है सत्य, ऑर्डर एंड ट्रुथ। व्यवस्था है तो सारी सृष्टि है, और यदि व्यवस्था अव्यवस्था में तब्दील हो गई है और सत्य उसका आधार नहीं है, तो वेद के ये दो बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि रित और रित ऑर्डर, कॉस्मिक ऑर्डर, और दूसरा सत्य, इन दो की धुरी पर सारी सृष्टि चल रही है। ये अलग हुए और सृष्टि लड़खड़ा के गिर जाएगी। तो परमात्मा का ये दो हमारे ऊपर कृपा, व्यवस्था और सत्य। इसी व्यवस्था और सत्य भौतिक यात्रा के साथ साथ ये दोनों चिपके हुए हैं। मनुष्य के अंदर ये चल रहा है कि मैं व्यवस्थित होकर सत्य की आराधना, साधना, तलाश करता रहूं। और इसलिए वेद में यजुर्वेद तक आते आते जो उनका चालीसवां अध्याय है यजुर्वेद का, उसके सत्रह जो मंत्र हैं, उसमें मनुष्य की यात्रा ऋषियों के सहयोग से सानिध्य में वो अध्यात्म की ओर मुड़ गई है। और उसमें वही श्लोक हैं जो आगे चल करके उपनिषद में हमको मिलते हैं। तो उसमें जो एक खास बात जो मैंने नोट की कि सत्य का मुख, सत्य एक तरह के सोने के बर्तन में ढका हुआ है।
हम्म। हिरण्मयेन पात्रेण।
हाँ, तो ढक्कन ऊपर कर दोगे तो सत्य के दर्शन हो जाएंगे। सत्य आवृत है माया से, अज्ञान से, और उसका ढक्कन ऊपर हो जाएगा, अलग कर देंगे। अब वो कैसे हो, वो कैसे हो? क्योंकि आदमी, हालांकि कहा गया है आदमी के बारे में, मनुष्य के बारे में, वेद और उपनिषद में मनुष्य को सृष्टि में सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। सारे देवताओं का, चौदह देवताओं का वास अंदर है और मनुष्य को केंद्र में रखा गया है।
मैं जब एक पुस्तक लिख रहा था और मैं जब वेद और उपनिषद पढ़े तो मुझे लगा कि मनुष्य ही हमारी सृष्टि के केंद्र है, उसका नेतृत्व कर रहा है। इसीलिए इनका एक नाम दिया गया, वो परमात्मा के सबसे निकट है। उसका नाम दिया गया मनुष्य का नाभा निर्दिष्ट। वो नाभि के सबसे निकट है, परमात्मा की नाभि के निकट है। वो जो इसीलिए उसको कहा गया आगे चल करके कि मनुष्य में और परमात्मा में कोई अंतर नहीं है, वो उसी का अंश है। गीता में जैसे कहा है, ममैवांशो जीवलोके, जीवलोक मेरा ही अंश है। तो फिर प्रश्न मेरे आया, जिज्ञासा पैदा हुई, यदि वो एक है तो मनुष्य ससीम क्यों है, परमात्मा असीम क्यों है? उस वो वो बहुत है, अनेक अंत है, वो अनेक है, और वो परमात्मा एक है। तदेकम तद एकम, वो एक है। पर फिर बाद में फिर कह रहे हैं कि अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं। तो बार बार वो ये रिंग होती है हमारे कानों में ध्वनि कि मैं ब्रह्मास्मि हूं, ममैवांशो हूं, मैं उसी का अंश हूं, तो मैं ससीम क्यों? जैसा मैंने पहले निवेदन किया कि मनुष्य की इंद्रियों का मुख बाहर है, तो वो बाहर की यात्रा सहजता से जन्म जन्मांतर से करता चला आ रहा है और भोग की तरफ जाता है, वो वो सुख चाहता है। उपनिषद में एक बड़ा अच्छा प्रकरण आता है, नारद से कह रहे हैं ऋषि कि आठ प्रकार के जिज्ञासा जिज्ञास विषय हैं, उनमें सबसे महत्वपूर्ण विषय जिज्ञासा का है सुख। मनुष्य सुख पाएगा तो कृति करेगा। कृति का मतलब वो कुछ अपना आत्मोद्धार भी करेगा, प्रेरित तो वहीं से होगा, सुख से होगा। सुख नहीं है तो कृति भी नहीं है।
हम वेद में एक्टिविटी कराए हैं अपने सुख प्राप्ति के लिए, हवन, यज्ञ, ये वगैरह। लेकिन उपनिषद में के ऋषि कहता है ये पर्याप्त नहीं है, अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। अब आगे चलो, इस फ्रेम से जो फिजिकल फ्रेम है जीव और जगत का, इससे आगे जाओ। और ब्रह्म
मैं जी मैं ऐसे बहुत क्षमा के साथ इंटरप्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जो एक आनंद का भाव आपकी बातों को सुनते हुए आता है और ऐसा लगता है एक स्पष्टता का आलोक है जो हमारे लिए प्रकट हो रहा है। उसके साथ साथ जो हम जहाँ से प्रारंभ आपकी पुस्तक के संदर्भ को लेकर कर रहे हैं, जिसमें हम भारत में इतिहास की दृष्टि से भी ये जो चिंतन है वो कुछ मनीषियों के द्वारा कुछ घटनाओं में ऐसा लगता है कि आपको लगा हो कि भाई ये यहाँ पर दिखता है जो भारतीय चिंतन है। क्योंकि मैं एकदम लेमैन की तरह देखूं तो हम स्वाधीनता से पूर्व जो मुगलों के शासन में रहे या ब्रिटिश शासन काल रहा, बल्कि स्वाधीनता के बाद में भी ये जो मनीषा ऋषियों की है वो हम में से कई लोगों के द्वारा उपेक्षित सी रही। तो <clears throat> ऐतिहासिक दृष्टि से ये जो शास्त्रों की वाणी है उसके प्रकटन की दृष्टि से कोई महत्वपूर्ण घटनाक्रम आपको लगता हो जिसकी तरफ आप यदि संकेत करना चाहें। और टेक्नोलॉजी की बात करते हुए ये जो सामने यंत्र है, तो बहिर्मुखता इस दृष्टि से कि कुछ लोग आपको सुनकर आनंदित होंगे, तो आप कभी-कभी वहाँ देखेंगे तो उन्हें लगेगा कि आप उनसे बात कर, कर रहे हैं, तो ये भी निवेदन करते हुए। जी।
हमारे यहाँ इस इतिहास को अंग्रेज शासकों ने लिखा तो उन्होंने ये कहा कि भारत में कुछ था ही नहीं, प्राचीन भारत में अव्यवस्थित था, विघटन था, जंगली थे। और उन्होंने कहा केवल एक ज्योग्राफिकल एक्सप्रेशन नाम दिया, ये देश था ही नहीं, ये राष्ट्र था ही नहीं।
हम्म, हम्म।
ज्योग्राफिकल एक्सप्रेशन, एक भौगोलिक एक नदी है, पहाड़ है, जमीन का टुकड़ा है। आज भी ये स्वर सुनाई पड़ते हैं कि ये भारत देश नहीं है, राष्ट्र नहीं है, इसकी कोई संस्कृति नहीं है, इसका कोई चिंतन नहीं है, इसकी कोई विचार प्रक्रिया नहीं है।
मैक्स मुलर ने कोशिश की जर्मनी में, और भी इंडोलॉजिस्ट ने कोशिश की कि भारत की इस छवि को, एक जो धूमिल छवि है, इसको विचार के माध्यम से, संस्कृत में की वाणी के माध्यम से प्रकट किया जाए, किया गया। लेकिन आज़ादी के बाद जो हमारे इतिहासकार आए या समाजशास्त्री आए, उनकी तरफ से भी प्राचीन भारत का जो बौद्धिक पक्ष था वो उपेक्षित रह गया।
जी।
तो एक इतिहास के अध्येता के नाते मेरे मन में पीड़ा आई या मेरे मन में एक विचार आया कि अगली पीढ़ी को संप्रेषित करने के लिए हमारे पास क्या है। हम शाखाओं में जी रहे हैं या जड़ में जी रहे हैं? हमारी जड़ क्या है? हमारा मूल स्वर क्या है? तो लगा कि हमारे मूल स्वर में वेद और उपनिषद का गहरा चिंतन है, जिसमें उन्होंने समग्र दृष्टि को ध्यान में रखते हुए धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, मनुष्य के चार लक्ष्य निर्धारित कर दिए ऋषियों ने। और उन्होंने कहा, जानता था कि ऋषि जानते थे कि मनुष्य जो है उसे प्रिय पसंद है, जो उसकी इंद्रियों को अच्छा लगता है, और एक है प्रेय और एक मार्ग है श्रेय। उन्होंने ऑप्शन दिया कि प्रेय को पकड़े रहो लेकिन श्रेय की तरफ प्रयत्न करते रहो। प्रेय को छोड़ना नहीं है। विद्या और अविद्या दूसरा नाम उन्होंने दिया। अविद्या का मतलब पदार्थ का ज्ञान, भौतिक जगत का ज्ञान, हमारी जितनी प्रगति है साइंस की, टेक्नोलॉजी की, वो सब हमारे लिए ठीक है। लेकिन विद्या का मतलब होता है कि इस भौतिक दृष्टि को अध्यात्म की दृष्टि से जोड़ना, अल्प सुख को विराट सुख से जोड़ना, सीमित सुख को असीमित सुख से जोड़ना, उसका नाम है आनंद। एक है हैप्पीनेस, एक है ब्लिस। तो भारतीय चिंतन में हैप्पीनेस से ब्लिस की ओर जाने का वेद और उपनिषद में हमको रास्ता दिखाया गया है, और उसका नाम उन्होंने दिया भूमा, शब्द प्रयोग किया है। अनंत सुख, असीम सुख, विराट सुख, चिरंतन सुख, चिरंतन चेतना, आदमी की सारी प्रगति के मूल में उसकी चेतना होती है। चेतना उसे थोड़ा सा देखने को व्यवस्थ करती है और विराट चेतना वो विराट हो जाता है, वो स्वराट हो जाता है। <clears throat> उसका वैभव एकदम अनंत हो जाता है। तो अनंत वैभव, विराट वैभव, विराट की कामना, तो ये जो ऋषि कहते हैं कि आप अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा ब्रह्म से मिलेगा, ब्रह्म को समझो। जीव जगत में रहे अपनी जगह ठीक है, भौतिक प्रगति तक रहे ठीक है, वो भी आवश्यक है। विद्या भी चाहिए, अविद्या भी चाहिए। अविद्या का मतलब पदार्थ का ज्ञान, क्योंकि इसके बिना तो हम चल नहीं सकते, वो हमारा फ्रेम है। लेकिन आदमी को वो कहते हैं कि ममई वांशो, तू मेरा अंश है भाई, तू छोटा क्यों बन के जीता है, तू अल्प में क्यों सुख ढूंढ रहा है, तू ससीम में क्यों सुख ढूंढ रहा है? तेरे पास वो ताकत मेरी वाली है, तू ससीम से असीम हो सकता है, तू सुख से आनंद में जा सकता है। तो उन्होंने फिर उपनिषद में आत्मा की तरफ वो बढ़े। और भूमा क्या, वो कहते हैं भूमा जो है, जो इस तत्व से, आत्म तत्व से जुड़ गया है, उसे कुछ दिखाई नहीं पड़ता, उसे कुछ सुनाई नहीं पड़ता, उसे कुछ समझ में नहीं आता। वो सर्वत्र आनंद के बीच में चारों ओर घूम रहा है, वो आनंद ही आनंद, आनंद में जी रहा है। ये शरीर विनाशी है और आत्मा अविनाशी है। तो वो कहते हैं कि आत्मा की यात्रा करो, अंतर्मुखी यात्रा करो, जिससे कि तुम विराट हो जाओ। इस संसार में रहो। और एक बात, संसार के त्यागने की बात नहीं है, संन्यास की बात नहीं है। वो कहते हैं संसार में रहते हुए, इस शरीर में रहते हुए आप कोशिश रहें कि रहते रहते, हमारा जीवन रहते रहते, जीवन का जो मूल स्वर है आत्मा, वो जब तक आत्मा है आपकी, आत्मा को आज़ाद करो, आत्मा को बल दो, आत्मा को, इसीलिए कहा है उत्तिष्ठ, तू जाग, उठ खड़ा हो, तू जाग और चल दे, आत्मा का रास्ता ढूंढ। चरैवेत, तू चलता रहे, रुक मत। लेकिन एक रास्ता दिया उन्होंने, बड़ा अच्छा रास्ता दिया, बड़ा प्रैक्टिकल रास्ता दिया। उन्होंने कहा कि ब्रह्म को तो आध्यात्म की चरम साधना शिखर है। आम आदमी ब्रह्म तक सीधा नहीं जा सकता, वो तो सबसे बड़ी डिग्री है ब्रह्म को पहुंचना। तो उन्होंने एक दूसरा शब्द दिया, समग्र ब्रह्म।
समग्र ब्रह्म का मतलब, समग्र ब्रह्म का मतलब यह है कि ब्रह्म में ये सृष्टि भी है, ब्रह्म में जीव भी है, ये जगत भी है, ये सब ब्रह्म के ही अंश है। और ब्रह्म तक पहुंचने की अनेक, उन्होंने कहा सीढ़ियां हैं, स्टेप्स हैं, द्वार हैं। तो उन्होंने कहा क्या करें? तो उन्होंने कहा पहली बात कर्म करो। कर्म से आप पीछे नहीं हो सकते, कर्म करना ही पड़ेगा। तो कर्म जगत है ये, लेकिन ज्ञानपूर्ण कर्म, साधनापूर्ण कर्म, जिज्ञासापूर्ण कर्म, सजग होके कर्म, चेतना का स्तर ऊंचा जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, चेतना का क्वालिटी इंप्रूव होती जाएगी, हम व्यापक होंगे, विराट होंगे, हम ईश्वर के अंश कहलाने के लायक सचमुच में ब्रह्मास्मि हो पाएंगे।
बहुत ही सुंदर ऋषि वाणी जब सुनते हैं तो हम भीतर से एक प्रसन्नता के ज्वार का सा अनुभव भी करते हैं और अपने सौभाग्य की सराहना करते हैं मिश्रा जी के साथ बैठकर उनकी पुस्तक जीवन Jigyasa aur Shastra के निमित्त कुछ जीवन दृष्टि, कुछ स्पष्टता अनुभूति से पकी हुई जो आ रही है।